आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, StudyIQ पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। Aerosols की आज हम बात करेंगे, इनको कैसे मेजर किया जाता है पार्टिकल काउंटर से। दोस्तों कोविड नाइन्टीन फैल रहा है और आपको पता ही है कि हमारे छींकने से जो वायरस पार्टिकल्स हैं वो फैल जाते हैं, तो वो Aerosol ही है। Aerosol आप समझते हो ना, Aerosol मतलब होता है एरो सोल्यूशन, मतलब एयर में सोल्यूशन, मतलब जो छोटे छोटे पार्टिकल्स होते हैं ना, फाइन पार्टिकल्स जो होते हैं या फिर लिक्विड ड्रॉपलेट्स जो हैं वो एयर या फिर गैस में फैल जाए, मतलब मिक्स हो जाए और वो Aerosol बनती है। Aerosol can be natural या फिर एंथ्रोपोजेनिक भी होती हैं, जैसे फॉग हो गया, डस्ट हो गया, ये सब जो है गीजर गीजर स्टीम हो गया, ये सब Aerosol के एग्जाम्पल है। केमिस्ट्री में आपने पढ़ा होगा ट्वेल्थ में, है ना, सीबीएसई की बात कर रहा हूं, ट्वेल्थ में ये चैप्टर है इस पे पूरा का पूरा। तो हम बात करेंगे Aerosol को कैसे मेजर किया जाता है। वैसे इसके, इसको मेजर करने के बहुत सारे तरीके हैं, लेकिन एक सिंपल तरीका साइंटिस्ट ने खोज निकाला है। UPSC के स्मार्ट कोर्सेज आते हैं और हमने अब Test Series भी लॉन्च कर दी है, तो आप इसको जरूर अवेल करें। इंस्टा पे मैं आ गया हूं, रात आठ से दस बजे तक मैं सारी क्वेरीज आंसर करता हूं। तो Coronavirus जो है वो aerosols या फिर टाइनी ड्रॉपलेट से ही जनरेट होता है। अब इस पे मैंने कई बार लेक्चर लिया है कि ड्रॉपलेट से कैसे Coronavirus फैलता है, पूरा मैकेनिज्म समझाया है। तो Coronavirus जो है भाई वो आपके खास ने आपने खासा वायरस पार्टिकल फैल गया और ये पब्लिक स्पेस में ज्यादा होगा। जैसे कि Aerosol जो है आप खांस रहे हैं, आप नहीं किसी को, किसी को भी वायरस है, वो खांस रहा है या फिर छींक रहा है या फिर इनफैक्ट बोल भी रहा है, तो पार्टिकल्स जो हैं वहां पे फैल गए, यानी कि एक पर्टिकुलर जगह पे इंफेक्शन का रेट ज्यादा है, वहां पे इंफेक्शन हो सकता है क्योंकि वही Aerosol आप अंदर लेंगे नाक और मुंह से, इसीलिए तो बोला जाता है मास्क पहनो वरना वो अंदर चला जाएगा। अब इसको हम मेजर कर सकते हैं। मेजरमेंट के लिए हमको स्पेशलिस्ट और स्पेशल इक्विपमेंट चाहिए, लेकिन साइंटिस्ट ने एक बहुत ही सिंपलर अल्टरनेटिव जो है वो डेमोन्स्ट्रेट किया है। और ये कहां छपा है? Physics of fluids. भैया देखो ये सब इतने बड़े-बड़े जर्नल्स हैं, जो लोग पीएचडी कर रहे हैं ना, अगर यहां पे एक पेपर छप गया तो जिंदगी बन जाती है, जो कि जर्नल है अमेरिकन इंस्टीट्यूट ऑफ फिजिक्स। तो सबसे पहले तो हम ये देखते हैं कि इसको मेजर कैसे किया गया है। अब देखिए इस स्टडी में एक डिवाइस का यूज किया जिसको फ्लूक नाइनटी नाइन एटी फाइव बोला जाता है। तो रिसर्चर्स ने बोला जो फ्लूक नाइन एटी फाइव से रिजल्ट आया है, सिमिलर रिजल्ट्स दूसरे पार्टिकल काउंटर से भी आए हैं। बहुत सारे पार्टिकल काउंटर जो है वो अवेलेबल है मार्केट में। अब ये सब हैंड हेल्ड होते हैं। हैंड हेल्ड मतलब क्या है कि जैसे आपका रूम है, आपने ये पार्टिकल काउंटर उठाया, आपने देखा कि कितना मेजरमेंट है। अगर 50 से ऊपर है इसका मतलब बहुत ज्यादा, या 100 से ऊपर है तो बहुत ज्यादा Aerosol है, यानी कि काफी ज्यादा कॉन्सेंट्रेशन है। तो आप क्या करेंगे, आप क्या करेंगे, दरवाजा खोल दीजिए, विंडो खोल दीजिए, वेंटिलेशन होगा, वो अपने आप खत्म हो जाएगा। भाई अगर मान लो कि एक कमरे में भयानक धूल है, खूब सारे पार्टिकल्स हैं, तो कमरा खोल दो, विंडो खोल दो, दरवाजा खोल दो, वो अपने आप चला जाएगा। तो हैंड हेल्ड पार्टिकल काउंटर्स बहुत अच्छे होते हैं, क्योंकि ये आपको बता देंगे ना कि कहां पे कितना Aerosol है। आप बोल रहे हैं, आप छींक रहे हैं, बता देंगे कि कितना कॉन्सेंट्रेशन है, तो इंफेक्शन का रिस्क बहुत ज्यादा कम रहेगा। तो ये काउंटर्स बड़े इंपॉर्टेंट होते हैं और साइंटिस्ट इनका यूज करते हैं। लेकिन एक दिक्कत बहुत बड़ी है कि जब भी आप Aerosol की बात करते हैं तो उसके साथ-साथ आपको डस्ट भी मिलेगी। भाई देखो, पार्टिकल्स तो फैलते ही हैं, तो डस्ट पार्टिकल्स भी मिलेंगे आपको। आप क्या करें, सिंपल है, सिंपल तरीका रिसर्चर्स ने Aerosol को निकालने का और डस्ट पार्टिकल्स मतलब बाकी पार्टिकल्स को हटाने का सिंपल तरीका अपनाया है। क्या? सब्ट्रैक्शन, माइनस। मतलब यहां पे डैनियल बॉर्न जो कि वन ऑफ द ऑथर्स हैं स्टडी के, उन्होंने बोला है कि हमने कुछ नहीं किया, जब Aerosol नहीं थे तब हमने डस्ट पार्टिकल देख लिए कितने हैं, और जब Aerosol हैं, देखो Aerosol कब नहीं रहेंगे, जब लोग नहीं रहेंगे, है ना, जब लोग नहीं रहेंगे, भाई यहां पे लोगों से खतरा है ना, हमको यह पता लगाना है कि इसको कोविड नाइनटीन है, जहां पे Aerosol कॉन्सेंट्रेशन ज्यादा है वहां हमको जाना नहीं। तो यहां पे जब डस्ट, जब कोई Aerosol नहीं है तब हमने देख लिया कि डस्ट पार्टिकल कितने हैं, और उसके बाद जब लोग आए, उन्होंने बोला, खांसा, जो भी किया उन्होंने, फिर हमने Aerosol को मेजर कर लिया और दोनों का डिफरेंस निकाल लिया, पता चल गया कि कितना कॉन्सेंट्रेशन है, हमने पार्टिकल को मेजर कर लिया। सिंपल तरीका। आगे देखते हैं, डिवाइस जो है इसमें छह डिफरेंट साइजेस हैं, 0.3, 0.5, ये बहुत कम होता है, 0.3, 0.5 ये चैनल है। ये माइक्रोन आप देख रहे हैं, ये 10 टू द पावर माइनस सिक्स मीटर, यानी कि वन बाई टेन टेन, छह बार जीरो लगा दिए, मतलब मिलियंथ पार्ट ऑफ मीटर, बहुत छोटा। आपका जो बाल है वो 50 से 60 माइक्रोन के बीच होता है, तो ये 10 माइक्रोन की बात कर रहा है। कोविड नाइनटीन भी तो इतना ही, एक वायरस भी इतना ही होता है। तो 0.3 और 0.5 तो बहुत ही ज्यादा छोटा हो गया, तो दिखेगा ही नहीं। तो इन दोनों के लिए 0.3, 0.5 के लिए जो है 98% ऑफ द डस्ट यहां पे ही रहती है इन द फर्स्ट टू चैनल, जो कि बहुत ज्यादा स्मॉलेस्ट है। लेकिन इस, इन पार्टिकल्स को, मतलब इन चैनल्स में पार्टिकल्स को कंसिडर नहीं किया Aerosol असेसमेंट में, लेकिन तब भी हमारे पास there, there is a reasonable sized range where you can detect aerosol. ये वाला साइज रेंज हमने 0.5, 0.3 की बहुत छोटा है, ये डिटेक्ट नहीं हो सकता हैंडल, अ, इससे काउंटर से, लेकिन उसके बावजूद हमारे पास अच्छी खासी रेंज है जिससे हम aerosols को डिटेक्ट कर, कर सकते हैं।
अब वैलिडेशन के लिए कि हमने सही किया कि नहीं, रिसर्चर्स ने रिजल्ट किया कंपेयर को लेबोरेटरी टेक्निक से। लेबोरेटरी टेक्निक मतलब कैसे? लेजर डायफ्रैक्शन। लेजर लगाई, छोटे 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 पार्टिकल्स होते हैं ना भाई, उसे डायफ्रैक्ट होगी, एनर्जी का एक तरीके से डिस्ट्रीब्यूशन होगा ना। डायफ्रैक्शन होता क्या? इंटरफेरेंस ऑफ इंटरफेरेंस, है ना। द बेंडिंग ऑफ लाइट, जब भी कोई ज्योमेट्रिकल ऑब्जेक्ट जो है वो वहां पे प्लेस होता है तो इसका मतलब डायफ्रैक्शन होगा। तो लेजर डायफ्रैक्शन टेक्निक जो है वो हमने इसमें आजमाई। लेजर बीम को सैंपल से पास कराया, सैंपल रखा, लेजर से पास कराया, डिफरेंट साइज पार्टिकल थे। अब जब लाइट, जब लेजर बीम से रिफ्लेक्ट होगी, क्योंकि भाई लेजर तो light amplification by stimulated emission है ना, यही होता है लेजर का फुल फॉर्म, फुल फॉर्म, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट, पूरी एक ब्रांच है लेजर। तो लेजर को जब सैंपल से पास कराया तब हमने ये देखा जो रिजल्ट आ रहे हैं इस टेक्निक से बिल्कुल मैच कर रहे हैं। तो इसका मतलब ये जो टेक्निक है, ये जो हैंड हेल्ड काउंटर है, जबरदस्त। अब ये बहुत सस्ता है, ये सिर्फ और सिर्फ पचास डॉलर का है। यहां पे बॉन बोल रहे हैं कि मैंने बहुत ही छोटा पचास डॉलर का खरीदा और मैं अपने डेस्क पे रखता हूं और, और एयर क्वालिटी जो है वो चेक करता रहता हूं। अगर एयर क्वालिटी इंडेक्स जो है वो रेड हो जाए, यानी कि बहुत ज्यादा aerosols हैं, यानी कि स्मॉल डस्ट पार्टिकल्स काफी ज्यादा हैं या फिर aerosols बहुत ज्यादा हैं, दोनों ही केस में आपको विंडो को ओपन करना पड़ेगा। फाइंडिंग्स ये भी बताती हैं कि वेल वेंटिलेटेड एरियाज में aerosol कॉन्सेंट्रेशन जो है वो 100 गुना कम होता है। Ventilation, it all depends on ventilation. आपका वेंटिलेशन बढ़िया है तो कोई दिक्कत ही नहीं। पब्लिक, पब्लिक एलिवेटर्स हो गया और आपका रेस्ट रूम्स हो गया, यहां पे वेंटिलेशन नहीं होता ना, ठीक है। ये पुअरली वेंटिलेटेड एरियाज हैं। वेंटिलेशन सबसे बड़ा रोल प्ले करता है, हवा आ रही है और जा रही है, इसीलिए कहते हैं एसी में, मॉल में वेंटिलेशन है ही नहीं, वो तो पूरा क्लोज्ड है, तो वहां पे वायरस फैलने के चांसेस बहुत ज्यादा होते हैं, ठीक है। तो वेंटिलेशन इज वेरी important. तो जहां पे वेंटिलेशन बढ़िया होता है वहां पे aerosol कॉन्सेंट्रेशन जो है वो 100 गुना कम रहता है। ये लेक्चर था दोस्तों कैसे मेजर किया आपके aerosols को या डस्ट पार्टिकल्स को, particle counter basically. I hope आप समझे होंगे, कोई ज्यादा टफ नहीं था। तो 12,400 सब्सक्राइबर हैं मेरे टेलीग्राम चैनल पे, आप यही ज्वाइन करिएगा। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। जैसे सिद्धांत अग्निहोत्री साइनिंग ऑफ।